अबे कितने बहाने मारोगे यार, कितने बहाने मारोगे, हैं? ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरे को अपना करियर बनाना हो। इनको तो कोई टेंशन ही नहीं है, इनका बना पड़ा है, ठीक है, इनका बना पड़ा है, ऐसी पढ़ा है, हम तो बस दिए थे, देखे कि आप पढ़ा पाते हैं या नहीं, अच्छा पढ़ा रहे हैं नहीं है, हाँ इसलिए हम पैसा दिए थे, वैसे तो हमारा करियर बना पड़ा। मतलब टीचर सारे जबरदस्ती इनके साथ लगे पड़े हैं कि भाई पढ़ ले, भाई पढ़ ले, पिछले साल तो स्कूल का बहाना मारता था, अब तो स्कूल भी नहीं है। सोच, जो बच्चे पिछले साल स्कूल का बहाना मारते थे, भगवान ने कितना अच्छा तुम्हें मौका दिया है ये रियलाइज करने के लिए कि तुम्हारे बहाने ढकोसले थे। क्यों? क्यों? क्योंकि अभी भी तो स्कूल का टाइम चल रहा है, तब भी तेरे पर देखा जाए तो यही टाइम इतने बजे तक, दो ढाई बजे तक तो स्कूल में होता था, तो स्कूल में भी बकैती कर रहा था, यहां पर भी बकैती कर रहा, तू पढ़ तो वैसे भी नहीं रहा है, है ना? तो भगवान ने कहा कि अच्छा टाइम नहीं मिल रहा है ना, अभी रुके देते हैं आपको, एक साल दे दीजिएगा इनको। हाँ, अब बोल के भगवान चले गए, तेरे को एक साल मिल भी गया है, लेकिन हरकतें तेरी वैसी ही हैं। कोशिश करना कि भगवान तुम्हारी दोबारा ऐसे ना बोलो अच्छा एक और साल दे दीजिए इनको, हाँ चला जाए आगे, हाँ बेटा हालत खराब हो जाएगी। फिर कहेंगे सर हमें डिप्रेशन हो रहा है, sir too many backlog, sir I am finally demotivated, ठीक है, इंग्लिश बोलने लगता है हमारा बच्चा उस समय, ठीक है, और जब पढ़ने का समय होता है तब बकैती। चलिए कोई नहीं, हम गुस्सा थोड़ा ना करेंगे आप पे, आपका डिसीजन है ड्राप लेने का, आप लिए हैं, आपका डिसीजन है नहीं पढ़ने का, आप नहीं पढ़ेंगे, आपका डिसीजन रहेगा कि हम बकैती करेंगे तो रहेगा, लेकिन रिजल्ट का डिसीजन ऊपर से आएगा, ठीक है। सर आज ही बैच ज्वाइन किया है आपकी क्लास में, हम्म, हम गाना गाएं इसका मतलब पधारो मारे देश पधारो है बेटा, जो तुम आए हो स्टार्टिंग से पढ़िए, ठीक है, स्टार्टिंग से। हाँ हम तो यही सोचेंगे कि भैया आप में से सारे बच्चे अच्छी जगह पर पहुंचे, लेकिन कुछ बच्चे कह रहे हैं कि तुम कैसे डिसाइड करोगे कि हम अच्छी जगह पहुंचे। ठीक है, जैसे बचपन में क्या होता था कि आप सभी लोगों ने ईमानदारी से बताइएगा, ठीक है, बचपन में जब आप छोटे रहे होंगे, वैसे अभी भी आप छोटे ही हैं, आपको लगता हो आपने लाइफ में बहुत कुछ देख लिया, अभी कुछ नहीं देखा, अभी तो लपड़ पड़ेंगे अच्छे से, ठीक है, अभी आइए लाइफ में आगे आइए। बचपन में आपने कई बार कपड़ों की जिद करी होगी पेरेंट्स के सामने, पापा नहीं वो वाला कपड़ा चाहिए, वो वाला जो टंगा है ना वहां पुतले के ऊपर, ठीक है, किसी दुकान पर लेके गए पापा कि भाई कपड़े दिलाने हैं, तो आप पापा वो वाला कपड़ा लूंगा मैं, स्मार्ट लगना चाहिए मेरे को, हाँ अंदर से पूरी फीलिंग आ रही है कि भाई स्कूल में जाऊंगा यही वाली ड्रेस अपने बर्थडे पर पहन के टॉफियां लेके जाऊंगा, अपने दोस्तों में बांटूंगा, उस दिन प्राउड फीलिंग होएगा, हर क्लास में जाऊंगा, है यस, सभी ने किया। आज आप उन फोटो, अगर उसमें कोई पुरानी फोटो हो तो आज आप उन फोटोज को देखिए, ठीक है, आपकी क्या चॉइस थी, रियलाइज it, ठीक है।
एक बार देखना, कभी किसी ने ऐसा देखा हो, आप लोग तो सोशल मीडिया के जमाने वाले बच्चे हो, आपके पास तो पुरानी फोटो होंगी। किस किसी ने वो अपनी पुरानी फोटो देख के ऐसा लग रहा भाई मैंने मैंने सर्कस की ड्रेस खरीदी थी, वो भी लड़ के पापा से, रो रहा था मैं जमीन पे ऐसे ऐसे करके बचपन में कि पापा मेरे को ये वाली ड्रेस दिला दो। हाँ, किसी ने हो सकता है कपड़े के लिए ना जिद करी हो, चश्मे के लिए करी होगी, ठीक है, और तुम्हें लगा होगा कि यार ये काले वाला चश्मा जो भैया साइकिल पे आगे लगा के लाए हैं यही मुझे चाहिए, मेरी स्मार्टनेस यही कंप्लीट करेगा। आपने वो चश्मा पहन के भाई साहब ऐसे एटीट्यूड में बाइक पे आगे बैठ के फोटो खिंचवाई होगी, और आज अगर आप वो फोटो देखते होंगे तो आपको कैसा लगता होगा, <laughs> इस चीज के लिए मैं लड़ रहा था, है ये मेरी वो सिलेक्शन थी। क्यों बेइज्जती कर रहे हो? रियलिटी बताना चाह रहा हूं मैं आपकी। आप लोग कई कबार ऐसे डिसीजंस लेते हो और बिल्कुल कॉन्फिडेंट होके लेते हो, जो समय के साथ आपको रियलाइज होता है कि भाई ड्रेस पहनने के बाद मुझे तो सोसाइटी से सीधे भेज ही देना चाहिए था कि भाई इसको अंदर मत घुसने दो, ये क्या पहन के आ गया है, है? चमकीले चमकीले से कपड़े पहन के, ठीक है, हाँ, किसी को अपने सूटर पर, सूटर पर भाई साहब मिक्की माउस चाहिए, किसी को लायन चाहिए, किसी को टाइगर चाहिए, जीन्स पर लिखा होना चाहिए। आज अपनी फोटो देख के कह रहा भाई यार ये क्या दिख रहा था मैं। तुम अपने आप को ही मारने की धमकी देते हो यार मैं अगर रियलिटी में वहां होता तो मारता, अपने आप को ही मारता। आपके डिसीजंस जो आज आपको लग रहे हैं आप बहुत कॉन्फिडेंटली ले रहे हो, दस साल के बाद आपको लगेगा भाई मैं क्या कर रहा था। एग्जाम्पल देना चाह रहा था, तो वही पढ़ाई में भी मैं कह रहा हूं। और अगर आपको लग रहा नहीं ऐसा नहीं था, अपनी आधार कार्ड की फोटो देख लीजिए, याद करिए जब आधार कार्ड की फोटो खींचने जा रही होगी तो मम्मी ने बोला होगा भाई जाओ फोटो खिंचवा लो, वहां पे बन रहा है आधार कार्ड उस स्कूल में, हाँ, तो तुम कहोगे हाँ यार फोटो खींचेगी, तो तुम अपने हिसाब से मैक्सिमम एटीट्यूड के साथ, मैक्सिमम सुंदरता के साथ आप गए होगे आधार कार्ड की फोटो खिंचवाने के लिए। आज अभी दो मिनट पहले जरा एक बार उसको खोल के देखिए। तो जब आप डिसीजंस ले रहे होते हो तो आपको उस समय लग रहा होता है कि आप बहुत तेज हो, इस समय के बाद पता लगता है कि आपने किया क्या था। तो वैसे ही जो बच्चे अभी पढ़ नहीं रहे ना, ऐसा भी नहीं है दसवीं क्लास में, दसवीं क्लास के जो सीबीएसई वाले बच्चे होंगे तो उनके जो मार्कशीट आती है उसमें एक फोटो लगी होती है बच्चे की, ठीक है। दसवीं क्लास में तो आपकी जब स्कूल के में फोटो खींच रही होगी, भाई बोर्ड्स का रजिस्ट्रेशन हो रहा है, हर बच्चा अपनी फोटो देगा, तो आप जाके बिल्कुल अच्छे से अपनी स्कूल ड्रेस में एक फोटोग्राफर के पास गए होगे, कंघी भी आखिरी मोमेंट पे करी होगी, भाई बाल खराब नहीं होने चाहिए, मैं स्मार्ट आना चाहिए, है ना। आप सभी लोग गए होगे, आपने फोटो खिंचवाई होगी और बहुत प्राउडली अंदर नीचे नाम और डेट के साथ व्हाइट बैकग्राउंड के साथ सबमिट करी होगी। आज उस फोटो को <laughs> एक बार देखिए, ठीक है, आपको रियलाइज होगा कि आपके डिसीजंस हाँ समय के साथ कितना बदबू मारते हैं। इसलिए कह रहा हूं बेटा, आज जब पढ़ने के लिए कह रहा हूं तो पढ़ाई करिए। ये मत सोचिएगा आप बहुत अच्छा सोच के बहुत तेज चल रहे हैं। <laughs> कैमरा बेकार नहीं था बेटा, हाँ, इसको देखो दूसरे में कमी निकाल रहा है, ठीक है। बेसिकली वही है जो बच्चे इधर उधर बकैती कर रहे हैं, एग्जाम्पल बता रहा हूं कि आप अभी छोटे हो बेटा, आपको लग रहा होता है कि आप बहुत अच्छे तगड़े डिसीजन बना दिए हैं, ठीक है, समय के साथ पता लगेगा। तो इसीलिए कह रहा हूं पढ़ाई करिए, जो हम बता रहे हैं उसको ध्यान से सुनिए। यस, हमने भी किया है। मैं अपनी आधार कार्ड की फोटो देखता हूं तो मुझे तो ऐसा लगता है मेरे बाल पकड़ के किसी ने दीवार में कम से कम बीस बार मारा है, और कैमरा ऐसे रख के पूरी यहीं तक की फोटो आई है मेरी, बाल वाल कुछ है नहीं, यहीं तक की फोटो आई है, अरे ऐसे <laughs> होता है, ठीक है। अब मुझे, मैं सो के उठा था, सर्दी का टाइम था, मैंने कहा कि मैं आउट ऑफ बेड लुक के साथ फोटो खिंचाऊंगा। आउट ऑफ बेड लुक में मेसी फोटो, इतनी गंदी फोटो है भाई साहब, फोटो आधार कार्ड देने का मन नहीं करता किसी को।